Hello dear students, welcome to my channel जिसका नाम है फुल सिलेबस। और आज की क्लास में आपके लिए लेके आया हूँ एक नया topic, that is conjugate addition of Gilman reagent. ठीक है, Conjugate addition को हम 1 4 addition भी बोलते हैं, 1 4 addition रिएक्शन भी बोलते हैं। और ये जो Conjugate addition होता है, this is something like Michael addition. आपने पढ़ा होगा माइकल एडिशन के बारे में। सो इसको हम क्या कहते हैं, माइकल एडिशन भी बोलते हैं। ठीक है, ओके। सो आज की क्लास में हम यही पढ़ेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं Conjugate addition का मतलब क्या है। देखो, जो हमारे Gilman reagents होते हैं वो हमारे एल्डिहाइड कीटोन से रिएक्शन नहीं करते। जो हमारे सिंपल जैसे एल्डिहाइड कीटोन होते हैं, जैसे कि हमारे एक एल्डिहाइड है, ये कीटोन है, इस टाइप के एल्डिहाइड कीटोन के साथ में जो हमारे Gilman reagent है ये इनके साथ में रिएक्शन नहीं करते हैं। लेकिन अगर हमारे पास कोई अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एल्डिहाइड या कीटोन है तो उस केस में जो हमारे Gilman reagents होते हैं वो इनके साथ रिएक्शन करते हैं, और जो रिएक्शन होती है वो होता है Conjugate addition. ठीक है, Conjugate addition रिएक्शन देते हैं with alpha beta unsaturated aldehydes and ketones. Simple aldehyde ketone के साथ में Gilman reagent रिएक्शन नहीं देते हैं। अब बात करते हैं Conjugate addition के मतलब क्या है। देखो, ये यहाँ पे एक alpha beta unsaturated carbonyl compound है। अगर आर आपका हाइड्रोजन होगा तो ये एल्डिहाइड हो जाएगा। अगर आर आपका कोई एल्काइल या एराइल ग्रुप या कोई भी ग्रुप होगा हाइड्रोजन को छोड़ के, ये आपका कीटोन बन जाएगा। ऑब्वियसली बात है कि हैलाइड्स नहीं होंगे। ठीक है, तो इसमें देखो, अगर ये देखें तो इसमें ये होती है अल्फा पोजीशन, ये होती है बीटा पोजीशन। ठीक है, तो जब बीटा पोजीशन पे कोई अटैक होता है, जब बीटा पोजीशन पे कोई एडिशन होता है, तो हम उसको बोलते हैं Conjugate addition. ठीक है, यानी कि अगर बीटा पोजीशन पे कोई ग्रुप आके अटैच हो रहा है, कोई ग्रुप आके ऐड हो रहा है, तो हम उसको कहते हैं कि यहाँ पर भी Conjugate addition हुआ है। ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं Conjugate addition. क्या होता है? अटैक एट बीटा पोजीशन। ठीक है, ये होता है आपका Conjugate addition. अटैक बोल दो इसको, एडिशन बोल दो, किसी न्यूक्लियोफाइल का या किसी अदर सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप का बीटा पोजीशन पे आके अटैक करना, ऐड होना is called as conjugate addition. ठीक है, माइकल रिएक्शन में भी कुछ ऐसे ही होता है। माइकल रिएक्शन में आपका क्या होता है, आपके पास एक अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड क्या होता है, कीटोन होता है एक, यानी कि कार्बन कंपाउंड होता है, एल्डिहाइड हो सकता है, कीटोन हो सकता है। उसमें आप क्या होता है कि एक्टिव मिथाइलिन कंपाउंड होता है। ठीक है, इस तरह के कंपाउंड को हम एक्टिव मिथाइलिन कंपाउंड बोलते हैं। इसमें सी एच टू ग्रुप होता है, दो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगे होते हैं। हमारे पास बेस होता है। ठीक है, तो बेस के प्रेजेंस में क्या होता है कि जो हमारा यहाँ से बेस प्रोटॉन लेता है इससे, और इसका अटैक कहाँ होता है, बीटा पोजीशन पे, ये इधर, तो ये हमारा माइकल एडिशन होता है। ठीक है, और इसको भी हम क्या कहते हैं, इसको हम बोलते हैं Conjugate addition. ठीक है, और ये जो हमारी रिएक्शन होती है Gilman Reagent की with alpha beta unsaturated aldehydes ketones, ये भी इसी टाइप की रिएक्शन होती है, ठीक है। ये होता है आपका माइकल एडिशन। तो जो आपका Conjugate addition होता है इसको माइकल एडिशन भी बोल सकते हैं, ठीक है, उसी टाइप की रिएक्शन होती है। तो बात करते हैं बस अपने Gilman reagents के बारे में कि Gilman reagents के केस में क्या होता है, कैसे क्या हो रहा है। तो क्या होता है कि अब मैंने आपको बोला है कि जो Gilman reagent है वो आपके कहाँ अटैक करते हैं, बीटा पोजीशन पे। जब Gilman reagent का अटैक होगा, जो एडिशन होगा वो बीटा पोजीशन पे होगा। तो सबसे पहली बात तो यही है कि बीटा पोजीशन पर अटैक क्यों करेगा, ठीक है। आपको पता है जो हमारे Gilman reagent होते हैं, ये इसमें जो हमारा R two C U L I, ठीक है, ये हमारा Gilman reagent होता है। और इसमें क्या होता है कि जो हमारा ये एल्काइल ग्रुप होता है ये न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करता है। That means कि जो Conjugate addition हो रहा है अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन्स पे या एल्डिहाइड्स पे, जो Gilman reagents का, ये एक न्यूक्लियोफिलिक एडिशन है, ओके। और हमें ये भी पता है कि जब हम कार्बोनिल कंपाउंड की बात करते हैं तो कार्बोनिल कंपाउंड में जो हमारा कार्बोनिल कार्बन होता है, ठीक है, ये हमारा ये जो कार्बन होता है ये जिसको हम कार्बन कार्बन बोलते हैं, because of इस ऑक्सीजन जो कि हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, इसकी वजह से यहाँ पे कार्बन के ऊपर होता है पार्शियल प्लस चार्ज। तो इसके कंपेरिजन में तो ये वाला साइड जो होती है हमारी ज़्यादा न्यूक्लियोफिलिक होनी, इस पर जो सॉरी ज़्यादा इलेक्ट्रोफिलिक होती है, तो यहाँ पे न्यूक्लियोफाइल को जल्दी से अटैक करना चाहिए, लेकिन अटैक यहाँ पे ना हो के यहाँ हो रहा है। अब ऐसा क्यों हो रहा है, बड़ी समस्या आ गई है भाई। हमने तो आज तक जो रिएक्शन पढ़ी थी उसमें सीधा अटैक यहाँ पे होता है, बट यहाँ पे बीटा पोजीशन पे हो रहा है, जो कि इस, इस सेंटर के मुकाबले लेस इलेक्ट्रोफिलिक है। ओके, चलो इसकी कहानी मैं आपको सुनाता हूँ ऐसा क्यों हो रहा है। बहुत सिंपल सी कहानी है। देखो मैं इसको थोड़ा अलग तरीके से ड्रॉ करता हूँ इस बार आपके alpha beta unsaturated carbonyl compound को, ये है, ठीक है। अब क्या होता है कि ये जो कार्बन सेंटर होता है ये वाला, ठीक है, ये होता है हमारा हार्ड इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर, ठीक है। और ये जो कार्बन सेंटर होता है हमारा, ये होता है हमारा सॉफ्ट इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर, ठीक है। मैंने अपनी पिछली क्लासेस में इसके बारे में बात की थी हार्ड सॉफ्ट इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल के बारे में, ठीक है। जो मैं ग्रिग्नार्ड रिएजेंट वाली रिएक्शंस पढ़ा रहा था पीछे, उसमें मैंने बात की थी। जब हमने ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में, ए, अ, पढ़ा था कि अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड अटैक होता है, तो मैंने वहाँ पर भी इसके बारे में थोड़ी सी बात की थी। तो क्या होता है कि जो हमारे हार्ड न्यूक्लियोफाइल होते हैं, हार्ड न्यूक्लियोफाइल का अटैक होता है हार्ड इलेक्ट्रोफाइल पे। जो हमारे सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल होते हैं उनका अटैक होता है हमारा सॉफ्ट इलेक्ट्रोफाइल पे, सॉरी सॉफ्ट इलेक्ट्रोफाइल पे, ये एच मतलब हार्ड और एस मतलब सॉफ्ट, ठीक है। यानी कि लाइक एडिशन लाइक, जिसका आपने पढ़ा हो ना लाइक डिजोल्व लाइक, तो यहाँ पे ये है कि जिस like addition add to like, ठीक है। तो हार्ड न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा हार्ड इलेक्ट्रोफाइल पे और सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा हार्ड सॉफ्ट इलेक्ट्रोफाइल पे। तो ये जो हमारे Gilman reagents होते हैं, ठीक है, ये जो हमारे Gilman reagents होते हैं, ये, ये हमारे क्या होते हैं, ये हमारे सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल होते हैं। क्यों होते हैं सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल? मैंने पहले क्लासेस में बताया हुआ है ग्रिग्नार्ड reagent के बारे में। सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल इसलिए होते हैं कि ये जो कॉपर होता है हमारा, ठीक है, ठीक है, इसमें क्या होता है हमारा आर सी एक बॉन्ड होता है। ये जो हमारा कॉपर है, ये कॉपर हमारा क्या होता है, लेस इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम है, इतना ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम नहीं है। तो जो एल्काइल और कॉपर के बीच का जो बॉन्ड है, इसमें जो पोलैरिटी आती है, यहाँ पे जो पोलैरिटी होती है इसकी, वो थोड़ी कम होती है, यानी कि इसके ऊपर जो आर ग्रुप के ऊपर जो चार्ज है, चार्ज डेंसिटी है, वो कम होती है। और ये जो प्रॉपर्टी होती है, ये होती है प्रॉपर्टी ऑफ सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल, ठीक है। हार्ड न्यूक्लियोफाइल के पास में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होती है, क्योंकि जो हमारे Gilman reagents है वो सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल है, और soft nucleophile soft electrophilic centre भी अटैक करता है, हार्ड पर अटैक नहीं करता है। इसलिए जो हमारे Gilman reagents है वो कैसी रिएक्शन देते हैं, Conjugate addition रिएक्शन देते हैं, 1 4 addition रिएक्शन को वो देते हैं, ठीक है। चाहे हमारा अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एल्डिहाइड हो, चाहे हमारा अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कीटोन हो, दोनों के केस में क्या होगा, 1 4 addition रिएक्शन होगी, ठीक है। चलो अब एक दो एग्जांपल देखते हैं कि कैसे ये एडिशन रिएक्शन होती है। समझ में आ रहा है ना? बहुत जरूरी इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी टॉपिक है ये, ठीक है। नेट में तो, गेट में तो हमेशा क्वेश्चन आता है यहाँ से। Gilman reagent पे जो क्वेश्चन आप देखोगे ज़्यादातर यही मिलेंगे, Conjugate addition वाले, ठीक है। कुछ सिंपल वाले, कुछ स्टीरियोकेमिस्ट्री वाले। तो इस वीडियो में हम सिंपल वालों की बात करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम स्टीरियोकेमिस्ट्री की बात करेंगे। जो Gilman reagents की जो अटैक होता है जब कीटोन अल्फा बीटा कंपाउंड पे, तो कब अबव द प्लेन है, बिलो द प्लेन है, कब क्या होता है, उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। तो यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल देखते हैं। मैं एक एग्जाम्पल ले लेता हूँ यहाँ पे सिंपल सा, ये आपका हो गया, ठीक है। ये क्या आपके पास alpha beta unsaturated ketone compound आपके पास ये एक है, ठीक है। और अब हम इसकी रिएक्शन करा देते हैं एक सिंपल से Gilman reagent के साथ में। वो हमारे पास लेट्स से, इस पर मैं कोई भी आर ग्रुप लिख देता हूँ यहाँ पे, are you C L I. अगर आर हमारा मिथाइल है तो बेस्ट रिएक्शन उसमें होती है, बिकॉज ऑफ साइज छोटा होने की वजह से। अब क्या होता है इसमें कि ये जो हमारा आर ग्रुप है, ये इस पर नेगेटिव चार्ज होता है, बहुत कम होता है ऑल्दो, इसका अटैक होता है इस कार्बन पे, ये बॉन्ड इस तरह मूव होता है और ये आता है इधर, और हमें मिलता है एक इनोलेट, ठीक है, जिसको हम लिथियम इनोलेट भी बोलते हैं। तो हमें मिलेगा C H, sorry, C H two, C H two पे अटैक हुआ हमारे किसका, आर ग्रुप का। Then we have C H double bond C O minus lithium plus and C H three. ठीक है, हमें ये, ये क्या मिलता है, लिथियम इनोलेट ये बनता है पहले इसमें। और ये लिथियम एनोलेट का क्या होता है, इसका अगर हम वर्कअप करते हैं विद वाटर एंड एसिड तो इसका प्रोटोनेशन हो जाएगा and it will give you R C H two C H double bond C O H C H three and then this is the enol form, then ketoenol tautomerization will give you C H two C double bond O C H three corresponding keto group. ठीक है, तो जो हमारा आर ग्रुप है ये कहाँ अटैक हुआ इसका, इस बीटा पोजीशन पे अटैक हुआ, फोर्थ पोजीशन पे अटैक हुआ, इसलिए हम इसको बोलते हैं Conjugate addition और 1 4 addition. ठीक है, तो सिंपल सी रिएक्शन ये हो गई। <clears throat> अब थोड़ा selectivity के बारे में बात कर लेते हैं। अब देखो, आपके पास एल्डिहाइड और कीटोन और सबके केस में सेम तरह से रिएक्शन होनी है। कोई भी आप Gilman reagent लो, आर आपका मिथाइल हो, इथाइल हो, तब इसी टाइप से रिएक्शन होनी है। अब इस सी एच थ्री की जगह आपके पास साइक्लोहेक्साइल रिंग लगी हो या कोई आइसोप्रोपाइल ग्रुप लगा हो या कोई बेंजीन रिंग लगी हो, सबके केस में ऐसे ही रिएक्शन होगी। ओके, अब थोड़ी और बात करते हैं इसके बारे में, थोड़ा और बात कर लेते हैं एक दो एस्पेक्ट्स के बारे में। मैं यहाँ पे एक एग्जांपल और लिख के दिखाता हूँ आपको, फिर इसके बारे में आपको बताता हूँ क्या हो रहा है, इसका एग्जाम्पल को मैंने क्यों लिया है। वैसे आप समझ जाएंगे मैं स्ट्रक्चर ड्रॉ करने से। ओके, ये हमारे पास कोई कार्बोनिल कंपाउंड है जो कि हमारे पास alpha beta unsaturated carbonyl compound है। अगर आप इसमें देखें दो बीटा सेंटर इसके पास में है, एक तो हमारे पास ये बीटा पोजीशन है और एक हमारे पास ये बीटा पोजीशन है। ठीक है, अब क्वेश्चन ये होता है कि जो हमारा Gilman reagent है जब उसकी इसके साथ रिएक्शन होगी, ठीक है, सपोज करो फिर से मैं सिंपल यहाँ पे R two C U L I कोई सिंपल ले लेता हूँ, इसकी जब रिएक्शन होगी तो इसका जो न्यूक्लियोफिलिक पार्ट है वो भी यहाँ पे अटैक करेगा कि यहाँ पे अटैक करेगा। ठीक है, दो अटैकिंग साइट पॉसिबल है इसमें, एक ये वाली एक ये वाली। अब दोनों में से किस पर अटैक करेगा, कोई घबराने वाली बात नहीं है, सिंपल सी चीज़ है। जो लेस सब्स्टिट्यूट कार्बन होगा उस पर अटैक होगा। ठीक है, जो लेस इंटर कार्बन होगा उस पर अटैक होगा। ठीक है, कहाँ अटैक होगा, लेस सब्सटीट्यूटेड कार्बन पे अटैक होगा। हमें पता लगाना है कि लेस सब्सटीट्यूटेड कार्बन कौन सा है, उसी पे हमारा Gilman reagent का इसमें अटैक होगा। अब देखो इस कार्बन की बात करें, इसके ऊपर दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं, और अगर इस कार्बन की बात करें इस पर एक फिनाइल हाइड्रोजन ग्रुप लगा हुआ है। तो ये जो सेंटर है, ये वाला जो कार्बन है हमारा, ये हमारा लेस सब्सटीट्यूटेड कार्बन है। तो ये जो अटैक होगा हमारे Gilman reagent का, इसका, तो इसका जो अटैक होगा वो इस वाले कार्बन सेंटर पे होगा। ठीक है, और जो हमें प्रोडक्ट मिलेगा इसमें, the product will be this one, C H, C H two, C double bond O, C H double bond C, C H three, C H three और यहाँ पे आके लगेगा हमारा आर ग्रुप। ठीक है, पहले इनोलेट बनेगा, पहले इनोलेट बन-, आ, इनोलेट बनेगा, फिर हाइड्रोलिसिस होके इनोल, इनोल बनेगा, देन टोटरमाइजेशन होके कीटोन बनेगा। ओके, तो अगर आपके पास दो बीटा कार्बन हैं अल्फा बीटा अनसैचुरेशन वाले और आपको दोनों में से किसी पे अटैक करके दिखाना है तो आपको बस उस पर अटैक कराना है जो का सेंटर क्या है, लेस सब्सटीट्यूटेड सेंटर है। ठीक है, सिंपल है। जैसे आपका ये, ये है वैसे आपके पास कोई साइक्लिक कंपाउंड भी हो सकता है, जैसे कि alpha beta unsaturated ketone compound में यहाँ पे ले लिया है, ऐसा भी आपके पास कोई कंपाउंड हो सकता है, नहीं हो सकता। अब इसकी रिएक्शन भी आप करा सकते हैं किसी Gilman Reagent के साथ में। मैं यहाँ पे एक ले लेता हूँ, लेट से मैं यहाँ पे लिथियम डाईमिथाइल क्यूप्रेट मैंने ले लिया। ठीक है, आपको ध्यान रखना है कि जब हम इसकी रिएक्शन करते हैं Gilman Reagent की, वहाँ पे जो सोलवेंट होता है आपका ईथर होता है और टेम्परेचर जो होता है वो लो होता है। ठीक है, लो टेम्परेचर की रिएक्शन ये होती है। तो यहाँ पे जो रिएक्शन होगी आपकी, आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा वो आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, यहाँ पे मैं अभी स्टीरियोकेमिस्ट्री की बात नहीं कर रहा हूँ, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे स्टीरियोकेमिस्ट्री के बारे में बात की। जो मिथाइल ग्रुप है वो कहाँ से आ रहा है, अबो द प्लेन है कि बिलो द प्लेन है, उस वीडियो में हम बात नहीं करेंगे। यहाँ पे सिर्फ हम ये देखेंगे कि अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड रिएक्शन में अटैक कैसे होता है। ठीक है, थोड़ा दो चार क्वेश्चन हम करके यहाँ पे देखेंगे। ठीक है, अब और आपको एग्जाम्पल लेना चाहे, जैसे कि एक एग्जाम्पल हम और ले लेते हैं। हमारे पास कोई C H three C H double bond C H C double bond O H, ठीक है, हमारे पास कोई अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड अगर एल्डिहाइड है और इसकी हम रिएक्शन करा देते हैं अपने Gilman Reagent के साथ में। हमने यहाँ पे ले लिया है lithium diethyl cuprate, solvent obvious पता टी एच होगा और जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर हम रिएक्शन कर रहे हैं। मैंने आपको बताया Gilman Reagent में रिएक्शन जो होती है वो ईथर में होती है, लो टेम्परेचर पे होती है। तो यहाँ पे जो आपका प्रोडक्ट बनेगा that will be simply this one, conjugate addition होगा, यानी कि 1 4 addition होगा, और आपका जो प्रोडक्ट होगा product will be this one. Ethyl group आके कहाँ लगा, ये अल्फा बीटा, बीटा पोजिशन पे, ये अल्फा और ये सॉरी यहाँ पे एक हाइड्रोजन भी होगा बीटा। ठीक है, बीटा पोजीशन पे आके आपका इथाइल ग्रुप लग जाएगा। तो सिंपल सी चीज़ है, जब ये आपके पास alpha beta unsaturated unsaturated carbon compound है, चाहे वो एल्डिहाइड हो चाहे वो कीटोन हो, और आपकी उसकी रिएक्शन कर रहे हैं किसके साथ में, एल्काइल ऑर्गेनोक्यूप्रेट के साथ में कर रहे हैं, that is Gilman reagent के साथ में उसकी रिएक्शन कर रहे हैं, तो जो अटैक होगा न्यूक्लियोफाइल का वो बीटा पोजीशन पे होगा, क्योंकि बीटा कार्बन जो होता है आपका वो सॉफ्ट क्या इलेक्ट्रोफाइल होता है, और जो Gilman Reagents हैं हमारे सॉफ्ट न्यूक्लियोफाइल होते हैं, और soft nucleophile soft electrophilic centre पे ही अटैक करते हैं। और अगर हमारे पास दो बीटा कार्बन है तो जो बीटा कार्बन लेस सब्सटीट्यूटेड होगा उस पे जाके हमारे न्यूक्लियोफाइल का क्या होगा, अटैक होगा। ठीक है, तो आज की इस वीडियो में इतना ही। अब हमारे पास जो बता, बचा है जिसपे क्वेश्चंस एक्चुअल में आते हैं नेट और गेट में, वो होती है स्टीरियोकेमिस्ट्री वाली बात, कि ये जो मैंने सिंपल यहाँ पे आपको अटैक करके दिखाया, जो मिथाइल इस, इसमें दिखाया है, साइक्लिक कंपाउंड में वो बात होती है, साइक्लोहेक्सेन नोन हो या साइक्लोपेंटेनोन हो, अल्फा बीटा साइक्लोहेक्सेनोन या अल्फा बीटा साइक्लोपेंटेनोन के बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। और उसमें जो ये मिथाइल ग्रुप हमारा आके अटैच हुआ है, ये अबो द प्लेन आता है कि बिलो द प्लेन आता है, इस तरह के क्वेश्चंस उसमें आते हैं आपके नेट और गेट में। तो उसके बारे में हम बात करेंगे सेपरेटली हमारी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप इस वीडियो को देखें और समझें कि कैसे अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कंपाउंड में Gilman Reagent अटैक करते, रिएक्शन करते हैं। Okay, thank you for watching.